नमो नमः। Online Sanskrit Learning Center में आपका स्वागत है। आइए आज हम कक्षा बारह भास्वती पाठ चार प्रजानुरंजको नृपः इस पाठ के अभ्यास को करेंगे। एक पदेन उत्तरत, एक शब्द में आपको उत्तर लिखना है। केशाम अन्वयः कालिदासेन विवक्षितः, किसके कुल को कहने की इच्छा कालिदास को है? तो हमें लिखना है रघुणाम, रघुवंशी राजाओं के वंश को वो कहना चाहते थे। रघुवंशिनः अन्ते केन तनुम त्यजन्ति, रघुवंशी राजा अंत में किसके द्वारा अपने शरीर को त्यागते हैं? योगेन, ऐसा उत्तर होगा, योग के द्वारा। महीक्षिताम आद्यः कः आसीत, राजाओं में सर्वप्रथम राजा कौन थे? वैवस्वतः मनुः अथवा वैवस्वतः, इतना भी हो सकता है। वैवस्वत नाम के मनु प्रथम राजा थे। कासाम पितरः केवलम जन्म हेतवः, किसके पिता केवल जन्म के मात्र पिता हुआ करते थे? प्रजानाम, प्रजाओं के जो पिता थे वो केवल जन्म के हेतु होते थे। कह प्रियः अपि त्याज्यः, कौन प्रिय होने पर भी त्यागने योग्य होता है? दुष्टः। दिलीपः प्रजानां भूत्यर्थं कम अग्रहीत, दिलीप राजा ने प्रजाओं के कल्याण के लिए क्या लिया? बलिम, टैक्स को लिया करता था। राजेंदुः दिलीपः रघूणाम अन्वये क्षीरनिधौ कः इव प्रसूतः, राजा दिलीप रघुवंश में सागर में किसके समान उत्पन्न हुए? तो हमें लिखना है इंदुः इव, चंद्रमा के समान। द्वितीय अभ्यास है पूर्ण वाक्येन उत्तरत, पूरे वाक्य में उत्तर लिखना है। महाकवि कालिदासेन वैवस्वतो मनुः महीक्षितां कीदृशः निगदितः, महाकवि कालिदास के द्वारा वैवस्वत मनु को राजाओं में कैसा कहा गया है? उत्तर है महाकवि कालिदासेन, महाकवि कालिदास के द्वारा वैवस्वतो मनुः, वैवस्वत नाम के मनु को महीक्षिताम आद्यः, राजाओं में सर्वप्रथम, छंदसाम प्रणवः इव, जैसे वेद मंत्रों में ओमकार प्रथम है उसी प्रकार वैवस्वत मनु भी प्रथम ऐसा माना गया है। कालिदासः तनुवाग विभवः सन् अपि तद्गुणैः कथम प्रचोदितः, कालिदास अपनी वाणी छोटी होने पर भी किस प्रकार से उन राजाओं के गुणों से प्रेरित हुए? कालिदासः तनुवाग विभवः सन् अपि तद्गुणैः, उनके गुणों के द्वारा कर्णमागत्य कान में आकर चापलाय अर्थात इस चपल चंचल कार्य के लिए प्रचोदितः प्रेरित हो गए, यानी रघुवंश लिखने के लिए वो प्रेरित हो गए। ग में है के तम रघुवंशम श्रोतुम अर्हन्ति। अब ये कालिदास के द्वारा लिखे हुए इस रघुवंश काव्य को कौन सुन सकते हैं? यद्यपि यह श्लोक यहाँ पर आपके पाठ में नहीं है, किंतु रघुवंश में है। सदसद व्यक्ति हेतवः सन्तः तम रघुवंशम श्रोतुमर्हन्ति। सत और असत के ज्ञान वाले सज्जन लोग इस रघुवंश महाकाव्य को सुन सकते हैं। दिलीपस्य कार्याणाम आरंभः कीदृशः आसीत्? राजा दिलीप के कार्यों का आरंभ कैसा था? दिलीपस्य कार्याणाम आरंभः आगमैः सदृशः आसीत्। दिलीप के कार्यों का आरंभ शास्त्रों के अनुसार कार्यों को आरंभ करते थे। रवि ही रसम किमर्थम आदत्ते? रवि सूर्य रस को क्यों लेता है? रवि ही रसम सहस्र गुणमुत्स्रष्टुम आदत्ते। सूर्य जल को हजारों गुणा फैला कर देने के लिए लेता है। तृतीय अभ्यास है रेखांकितानि पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। रेखांकित शब्दों को लेकर प्रश्न निर्माण करना है। क में सह इस शब्द को लेकर हमें प्रश्न बनाना है तो कह ऐसा बनेगा। कह प्रजानाम एव भूत्यर्थम बलिम अग्रहीत। कौन प्रजाओं के कल्याण के लिए ही बलि अर्थात कर को लिया करता था। ख में प्रजानाम इसमें अंडरलाइन किया हुआ है तो हम इसके आधार पर प्रश्न बनाएंगे। कासाम विनयाधानात् सह पिता आसीत। किसके अंदर विनयों का आधान करने के कारण वह पिता था। ग में है मनीषिणाम, इस शब्द को लेकर हमें प्रश्न बनाना है। मनीषी शब्द पुंलिंग षष्ठी विभक्ति बहुवचन है तो हम केसाम करेंगे। केसाम माननीयः मनुः आसीत्। किन लोगों का माननीय अर्थात सम्माननीय मनु थे। शुद्धिमती अन्वये, अन्वय में अंडरलाइन किया हुआ है तो हम लिखेंगे शुद्धिमती कस्मिन अथवा कुत्र। अत्यंत शुद्ध कहाँ पर दिलीपः प्रसूतः, राजा दिलीप उत्पन्न हुए। अब अंतिम है पितरः, इसमें अंडरलाइन किया हुआ है, इसके आधार पर बनाएंगे तो पिता शब्द पुंलिंग में है, बहुवचन में पितरः बना है तो हम कह कौ के लिखेंगे। के कौन जन्म के हेतु थे, जन्म हेतवः आसन। अब चतुर्थ अभ्यास को देखिए। अधोलिखितानां भावार्थम हिंदी, आंग्ल, संस्कृत अथवा स्वभाषया लिखत। नीचे लिखे हुए श्लोकों के अंश का हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत अथवा अपनी भाषा में लिखना है। तो हम यहाँ पर तीन भाषाओं में लिखने जा रहे हैं। चौथी अगर आपके कोई अपनी भाषा है तो आप अपने आप लिखें स्वयं। जैसे क प्रजानाम एव भूत्यर्थम सह ताभ्यो बलिम अग्रहीत। हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत को आप यहाँ से प्रेम पूर्वक उतारें। ख में है आगमैः सदृशारंभः, ग में है स पिता, पितरस्तासां केवलम जन्म हेतवः। राजा दिलीप सबके पिता थे। अनन्य शासनाम उर्वीम सशासैक पुरीमिव, अन्य किसी के द्वारा शासन न की हुई इस पृथ्वी का नगर के समान सरलता से राजा दिलीप ने शासन किया। अब हम पंचम अभ्यास करेंगे। अधोलिखितेषु विपरीतार्थ मेलनम कुरुत। नीचे लिखे हुए शब्दों के विपरीतार्थक शब्दों के साथ मेलन करना है। यौवने, वार्धके, मौनम, चपलताम, त्याज्यः, ग्राह्यः, ससास, शासनम न अकरोत्, क्षता, अक्षता। इस प्रकार से इनके विपरीतार्थक शब्दों के साथ मेलन होता है। छठा अभ्यास है अधोलिखितेषु प्रकृति प्रत्यय विभागः क्रियताम। नीचे लिखे हुए शब्दों का प्रकृति और प्रत्यय विभाग करना है। जैसे आगत्य में आ उपसर्ग है, गम धातु है और ल्यप प्रत्यय है। उत्सृष्टुम में उत उपसर्ग है, सृज धातु है, तुमन प्रत्यय है। सम्मतः इसमें सम उपसर्ग है, मन धातु है, कतः प्रत्यय है। त्याज्यः त्यज धातु है, इसमें यत प्रत्यय लगा हुआ है। शिष्टः इसमें सास धातु है और कतः प्रत्यय है। और सप्तम अभ्यास है संधि विच्छेदम वा कुरुतः, संधि अथवा विच्छेद को करें। तनुवाग विभवोपि, इस शब्द को देखो, तनुवाग विभवः अपि ऐसा बनेगा, ये विसर्ग संधि है। योगेन अंते, योगेन अंते, यहाँ पर सवर्ण दीर्घ संधि है। ताभ्यः बलिम, ताभ्यो बलिम, यहाँ पर विसर्ग को ओ बनेगा, ये विसर्ग संधि है। ससासैक पुरीमिव, ससास एक पुरीम इव, वृद्धि संधि है। आठवां अभ्यास है अधोलिखितस्य श्लोकद्वयस्य अन्वयं कुरुत। नीचे लिखे हुए दो श्लोकों का अन्वय करना है। अन्वय का मतलब होता है सामान्य वाक्य में बदलना। कविता में कभी-कभी क्रियापद आगे और कर्ता पीछे कुछ भी हो सकता है, तो एक हमें इसको सीक्वेंस में लगाना होता है। अन्वय का मतलब कर्ता, कर्म, क्रिया इत्यादि। प्रजानाम विनयाधानात् इत्यादि श्लोक का हम यहाँ पर अन्वय कर रहे हैं। उसके बाद सवेलाव प्रबलयाम इत्यादि अंतिम श्लोक का अन्वय है। इन दोनों अन्वय को आप लिखें, इसका अभ्यास करें। अब हम नवम अभ्यास करेंगे। अधोलिखितेषु विशेषण विशेष्ययोः मेलनम कुरुत। नीचे लिखे हुए विशेषण और विशेष्य का मेलन करें। माननीय मनु का विशेषण माननीय है। राजेंदुः ये विशेषण है दिलीप का। जन्म हेतवः ये विशेषण है पितरः इस शब्द का। उरगक्षता ये विशेषण है अंगुली का। तस्य ये विशेषण है आर्तस्य। इस प्रकार से यहाँ पर आपके सभी अभ्यास पूर्ण हो गए हैं। अब हम किसी अन्य पाठ के साथ पुनः मिलेंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। नमो नमः, पुनर्मिलामः, धन्यवादः।